भी लोहार को देखा है, एक मृत्र पशू की खाल की बनी धोकनी से निकली हवा, भट्टी में इतना ताप उत्पन कर देती है, कि लोहा भी उसमें भस्म हो जाता है वो उस मृत्पशू की आ है उसकी पीड़ा के कारण निकला अभिशाप है जो इतना तापुत्पन करता है कि कठोर लोहा भी पिघल जाए उसका आकार बदल जाए जब तन पर चोट लगती है तो मुख से आह निकलती जब मन पर चोट लगती है तो आखों से अश्ट निकलाती है परन्तु जब स्वाभिमान पर चोट लगती है तो मुख से निकले श्राब से अधिक विद्वनसक होता है आत्मा से निकला अभिशाप श्राब केवल भौतिक रूप का नाश करता है परन्तु अभिशा केवल नाश नहीं करता अभी तु सदियों से मिटे अस्तित्व का एक उधारन बना देता है इसलिए कभी किसी को इतनी पीड़ा मत पहुचाईए कि आपका अस्तित्व अभिशाप में बतल जाए